राजधानी भोपाल के साथ साथ मध्य प्रदेश के लगभग जिलों में दक्षिण पश्चिम Monsoon की विदाई का असर साफ नजर आ रहा है। Navratri के पहले दिन से तापमान में उछाल दर्ज किया गया, जिस वजह से तेज धूप ने लोगों को परेशान कर दिया। इस समय पारा पैंतीस डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया, जिससे दिन भर चिलचिलाती धूप का सामना करना पड़ा। हालांकि हवा में नमी बनी रहने के कारण रात में न्यूनतम तापमान में गिरावट की संभावना है, जिससे कुछ राहत जरूर मिल सकती है। मौसम वैज्ञानिक अभिजीत चक्रवर्ती ने local eighteen को बताया कि भोपाल और आसपास के जिलों में तापमान में बढ़ोतरी देखी गई है और अगले कुछ दिनों तक मौसम लगभग इसी तरह बने रहने की उम्मीद है। भोपाल में गुरुवार को अधिकतम तापमान पैंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। प्रदेश के बाकी हिस्सों में जैसे गुना जिले में तापमान छत्तीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस, जबकि खजुराहो और ग्वालियर में छब्बीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस का तापमान रिकॉर्ड किया गया। इससे ये पता चलता है कि पूरा प्रदेश गर्मी की मार झेल रहा है और ये असर लगातार बढ़ता जा रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार पाँच अक्टूबर से मध्य प्रदेश में Monsoon की विदाई होने की संभावना है। अगले चार दिनों तक मौसम लगभग ऐसा ही बना रहेगा, जिससे दिन भर तेज धूप के बाद रात में तापमान में हल्की गिरावट देखने को मिल सकती है। हालांकि इस दौरान कहीं भी तेज बारिश की संभावना नहीं है, जिससे ये साफ होता है कि प्रदेश में गर्मी का असर बरकरार रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार कोंकण क्षेत्र में बनी ट्रफ लाइन प्रदेश के उत्तर पूर्वी हिस्से से होकर गुजर रही है, जिसके चलते हवाओं में हल्की नमी देखने को मिल रही है। इस नमी के कारण प्रदेश के कई जिलों में हल्के बादल भी छा सकते हैं, जो गर्मी से थोड़ी राहत जरूर देंगे। इस तरह की गर्मी और उमस स्वास्थ्य पर गलत असर डाल सकती है। ज़्यादा गर्मी से डिहाइड्रेशन, थकान और अन्य स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। इसीलिए लोगों को सलाह दी जाती है कि वो कोई भी प्लान बनाने से पहले मौसम पर नज़र ज़रूर रखें। आप कुछ ऐसी सावधानियां ज़रूर बरत सकते हैं, जैसे पानी को भरपूर मात्रा में पिएं, दिन भर पर्याप्त पानी पिएं ताकि शरीर में नमी बनी रहे, हल्के कपड़े पहने ताकि गर्मी कम महसूस हो, गर्मी में बाहर निकलने से बचें, यदि संभव हो तो धूप में बाहर जाने से बचें। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि भोपाल के साथ साथ मध्य प्रदेश के बाकी ज़िलों में Monsoon की विदाई के साथ गर्मी का असर साफ देखा जा सकता है। लोगों को सही सावधानियां बरतने और मौसम की गतिविधियों पर नज़र रखने की सलाह दी जाती है ताकि वो मौसम के उतार चढ़ाव का सही आंकलन कर सके। आने वाले दिनों में मौसम की गतिविधियों की निगरानी रखना ज़रूरी होगा, जिससे लोग अपनी दिनचर्या इसके अकॉर्डिंग प्लान कर सकें। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और डेली वेदर रिपोर्ट्स के लिए देखते रहें local eighteen.